तो आज हम नया टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है slope and deflection. Slope and deflection में सबसे पहला टॉपिक हम देख रहे हैं, क्या है वो? Relationship between slope, deflection and curvature. ये क्या होता है इसको समझने के लिए मान लो मैं क्या ले रहा हूं, एक बीम ले रहा हूं जिसको मैं क्या बोलता हूं, यहां मैं क्या कर दिया, इसको हिंज कर दिया और ये क्या कर दिया मैंने, रोलर किया। लोड लगा यहां पर और लोड लगने के कारण क्या देख रहा हूं मैं, ये ऐसा बेंड होगा, ठीक है। ये अगर बेंड हुआ तो कहीं दूर जाके इसका एक रेडियस हो सकता है, है ना। ये एक कर्वेचर बना रहा है तो ये कर्वेचर का कहीं पर दूर जाके एक रेडि ओरिजिन पॉइंट होगा जहां से इस ये रेडियस बनाएगा, टोटल इसका डिस्टेंस बनेगा, ठीक है। तो सेम कॉन्सेप्ट को मानते हुए क्या किया गया, मान लो कि मैंने क्या किया, एक्स एक्सिस वाई एक्सिस बनाया ऐसा, ठीक है। अब क्या है, ये बीम है, ये क्या मान के चलो ए और ये बी, तो मान के चलो ये कोई बीम ऐसा है, इतना कर्व नहीं होगा मगर बताने के लिए मैंने ऐसा बना दिया है, ठीक है। तो इस कं-, इस कंडीशन में यहां पर इसको मान लो अगर टेंजेंट बनाता हूं मैं ये इस पॉइंट से, तो मतलब क्या मानना पड़ेगा, ये ए पॉइंट मान सकते हो, ठीक है। तो यहां से इसको कर्व को थोड़ा और बड़ा कर देता हूं क्योंकि ये बन ही गया है तो, ठीक है। तो मान के चलो ये जो पॉइंट है जहां ये ज्वाइन किया, इस पॉइंट से ये और इस पॉइंट से ये, ठीक है, ये ए बी पॉइंट था, तो इसको मैं मान लेता हूं ए और इसको मैं क्या मान लेता हूं बी। यहां से मान लो अगर मैं टेंजेंट खींचता हूं तो ये जो टेंजेंट आएगा वो कहीं यहां आएगा, ठीक है। मान के चलो ये जो एंगल बन रहा है इसको मैं क्या बोल रहा हूं, डी अल्फा, और ये जो पॉइंट है ये सी पॉइंट है, मतलब ये कर्व बना, इस कर्व से कहीं दूर जा करके इसका ओरिजिन पॉइंट आएगा, वहां से ये रेडियस बना रहा है, उसी तरीके से ये बना है। तो ये क्या लिख सकते हैं, इसको मैं स्मॉल are लिख सकता हूं। अब स्मॉल are ये हो गया और ये आपका क्या बन गया, ए बी, जो DEFLECTION आ रहा है इसका यहाँ पर, ठीक है। एक फॉर्मूला हम पढ़ते हैं आर्च का, मान लो कोई एक ऐसा कर्व बना है, ठीक है, ये एक थीटा डिग्री है और ये आर है, कोई इसका डिस्टेंस पूछे तो क्या लिखते हैं इसको, आर थीटा, ठीक है। अब।
ये क्या है ना, थोड़ा कर्व बन गया था। तो अगर मान लो ये जो एंगल है, ठीक है, ये एंगल कितना बना रहा है इस जगह से, ये बना रहा है अगर एंगल मान लो अल्फा, तो ये क्या होगा, ये ए पॉइंट क्या टेंजेंट है और ये बी पॉइंट से टेंजेंट बनाया मैंने, तो यहां पर कितना होगा, अल्फा तो हो गई प्लस ये डी अल्फा, तो इसको क्या लिखेंगे, अल्फा प्लस डी अल्फा, ठीक है। अब क्या करते हैं, मान के चलो ये जो यहां से यहां तक का पोर्शन दिख रहा है आपको, इसको मैं क्या बोलता हूं, डी एस, ठीक है। और अगर इसको मैं वर्टिकली ऐसा ड्रॉप करूं और ये इसको ऐसा ड्रॉप करूं, तो ये क्या है आपका डी वाई, और इतना पोर्शन जो है उसको क्या बोल रहा हूं मैं, डी एक्स, ठीक है। तो क्या हुआ, एक कर्व था जो कि डब्ल्यू लोड के कारण लगा, जिसका रेडियस कहीं पर होगा, सॉरी जिसका सेंटर पॉइंट कहीं पर होगा, जो एक रेडियस आर बनाएगा, जहां पर रेडियस आर ये है। और इस चीज को मैं एज इट इज थोड़ा सा टिल्ट रखा हूं, क्यों रखा हूं ऐसा, ताकि एक्स, ताकि एक्स एक्सिस से इसका वैल्यू निकाल सकूं, ठीक है। कौन सा फॉर्मूला निकालने वाला है ये आगे आप देख सकते हैं, ठीक है, जो कि दो मेथड में यूज होने का, ठीक है। तो अब यहां पर इसको ये समझ में आया। अब यहां पर अगर मैं बोलूं, ये किससे पता चला, आर्क फॉर्मूला बोल सकते हो इसको, ठीक है। ये एक आर्क का फॉर्मूला है जो हम मैथ्स में पढ़ते हुए आए हैं, ठीक है। देखो इससे मुझे क्या पता चला कि इसका फॉर्मूला क्या हो सकता है, इसका डिस्टेंस आर थीटा। तो इस, इस वाले डायग्राम के हिसाब से डी एस की वैल्यू क्या होगी, डी एस की वैल्यू होगी आर डी अल्फा, है कि नहीं। अब तो ये फॉर्मूला हमको इंपॉर्टेंट हो गया, जो कि किससे पता चला, आर्क से पता चला। अब देखो इसमें क्या देखने लायक है कि यहां पर हमको ये पता चल गया कि भाई आर की वैल्यू क्या है, तो मैं यहां से आर की वैल्यू निकाल सकता हूं। आर की वैल्यू क्या हो गया, D S upon D alpha, ठीक है। अब देखो ये तो हमको पता चल गया। अब बेंडिंग इक्वेशन मॉस में हम पढ़ते हैं, ठीक है, इसको हम बोलते हैं बेंडिंग इक्वेशन, जिसमें क्या है, capital E upon R is equals to M upon I F Y. याद रखने के लिए क्वीन एलिजाबेथ रानी मे आई फॉलो यू, ठीक है, जहां एफ क्या आपका स्ट्रेस है और वाई क्या आपका न्यूट्रल एक्सिस से कितना डिस्टेंस बना रहा है, ठीक है, और आर हम लोग को क्या है यहाँ पर रेडियस ऑफ CURVATURE। तो इसके हिसाब से अगर देखा जाए तो मेरे को क्या चाहिए, वन अपॉन आर का वैल्यू चाहिए। अगर मैं इसके रिस्पेक्ट में देखूं तो ये क्या हो जाएगा, D alpha upon D S, ठीक है। तो इससे मेरे को क्या पता चला, ये पता चला। तो इक्वेशन नंबर वन मान के चलो इसको। अब यहां से मेरे को क्या पता चल रहा है कि ये, तो अब इसको मैं कौन सा फॉर्मूला यूज कर सकता हूं, तो मैं ये दोनों को इक्वेट करूंगा, ठीक है। तो इसको सॉल्व करने पे मेरे को क्या दिख रहा है कि भाई वन अपॉन आर, यहां से क्या पता चल रहा है, एम अपॉन ई आई, ठीक है, ये वैल्यू मिला। तो ये भी क्या हो गया, इसको मैं मान लो सेकेंड इक्वेशन मान के चल रहा हूं, ठीक है। अब क्या करना है, देखो इन दो इक्वेशन के मदद से मैं क्या लिख सकता हूं कि भाई ये इज इक्वल्स टू ये, ठीक है। तो यहां पर क्या लिखा, फ्रॉम इक्वेशन वन एंड टू क्या मिला, वन बाई आर, जहां पर आर क्या है, रेडियस ऑफ CURVATURE, ठीक है। One upon R is equals to M upon E I is equals to D alpha upon D S. अब यहां पर अगर मैं देखूं तो भाई ये एक्स एक्सिस वाई एक्सिस का कुछ तो काम होगा। तो यहां पर हम क्या कर रहे हैं, ये ट्रायंगल कंसिडर कर रहा हूं, मान के चलो ये क्या ट्रायंगल है, ये ट्रायंगल है, ठीक है। तो इस ट्रायंगल को मैं यहां बना रहा हूं, तो ये जो अगर मैं ट्रायंगल ऐसा बनाता हूं तो यहां पर क्या लिख रहा हूं, ये अल्फा है, तो डेफिनेटली ये जो एंगल बनेगा ये भी अल्फा ही आएगा आपका, ये जो एंगल आएगा इसको भी हम अल्फा ही बोलेंगे। ये क्या हो गया आपका डी वाई और ये क्या आपका डी एक्स। बड़े ध्यान से देखना, ये जो कर्व है और यहां से अगर मैं एक स्ट्रेट लाइन खींचूंगा, दोनों के दोनों क्या होगा, सेम ही होगा। इसको मैं डी एस बोल सकता हूं, क्यों, क्योंकि ये बहुत ज्यादा ही छोटा है, ठीक है। तो इस कॉन्सेप्ट के हिसाब से अगर मैं मान लो टेन थीटा निकालता हूं, तो टेन थीटा मतलब यहाँ क्या है, टेन अल्फा होगा, सॉरी अगर टेन अल्फा निकालता हूं तो टेन अल्फा क्या होता है आपका, Slope होता है।
इसको अल्फा बाद में लिख लेंगे। तो ये क्या होगा, tan alpha is equals to slope. अब यहाँ पर इसको अगर मैं टेन अल्फा लिखता हूँ तो क्या होता है, परपेंडिकुलर बाय बेस होगा। तो यहाँ पर मैं क्या लिख सकता हूँ, tan alpha is equals to perpendicular क्या है, d y by d x. जहां पर टेन अल्फा को, ये जो टेन अल्फा है इसको मैं क्या कर सकता हूँ, अल्फा कर सकता हूँ। क्यों? क्योंकि जो अल्फा है क्या है आपका, छोटा वैल्यू है। तो यहां पर क्या लिख सकता हूं, since alpha is very small, ठीक है। तो इससे क्या पता चला, अल्फा इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, d y by d x. तो इस ट्रायंगल से क्या मिला मुझे कि भाई alpha is equals to d y by d x, ठीक है। तो एक तो ये हमको मिला था और अब एक ये पता चला। तो यहां पर जो अल्फा का वैल्यू मिला है इसको हम यहां पुट कर देंगे। तो क्या लिख सकता, m upon E I is equals to d alpha d S, जहां पर m upon E I is equals to, इसको मैं पुट करता हूं तो क्या डबल डिफ्रेंशिएशन आ जाएगा वाई का अपॉन, यहां पर, यहां पर क्या लिखेंगे, d x, d x square लिखेंगे। क्यों लिखेंगे ऐसा, क्योंकि इस कंडीशन में अगर मैं देखूं तो d S is equals to d x ये मान सकते हैं। यहां से हम लोग इसको लेके आए थे, तो यहां पर क्या है देखो, इस पर्टिकुलर केस में जब मैं आर्क की बात कर रहा हूं तो यहां पर अगर देखूं तो ये क्या है एकदम, क्योंकि अल्फा ही छोटा है तो अल्फा छोटा है तो d S is equal to d S हो, एक्स हो जाएगा। यहां देखो ये क्या है, del alpha, del alpha देखो अल्फा ही छोटा है तो डेल अल्फा तो और छोटा वैल्यू होगा। तो उस कंपैरिजन में हम क्या कर रहे हैं, डी एक्स को क्या, डी एस को क्या कर रहे हैं, डी एक्स के बराबर कर दे रहे हैं। तो ये मिल गया हमको, ठीक है। यहाँ पर क्या कंसिडर किए, जैसे यहाँ पर अल्फा इज वेरी स्मॉल माने थे और इस कंडीशन में क्या हो जाएगा आपका, del alpha is very very small, ठीक है।
तो इससे क्या पता चला, इससे हमको ये पता चला कि अगर मैं m की बात करूं, m is equals to E I double differentiation of y with respect to d x square, ठीक है। ये इक्वेशन ही हमको निकालना है और यही हमारे लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट इक्वेशन है। अब देखो, अगर मैं बात करूं इस इक्वेशन की, तो यहां पर ये जो वैल्यू आया है, ठीक है, इसी को हम क्या बोलते हैं, CURVATURE, ठीक है। ये CURVATURE है जिसको हम रो से भी डिनोट करते हैं। और यहां पर ध्यान देने वाली बात क्या है कि ये ब्रैकेट वैल्यू है, इसको मान लो एक बार इंटीग्रेट करेंगे तो क्या आएगा, dy by D x, इसको हम क्या बोलेंगे, SLOPE. फिर से इसको एक बार इंटीग्रेट करेंगे तो क्या आएगा आपका, y, जिसको हम क्या बोलेंगे, DEFLECTION, ठीक है। तो यहां पर समझने वाली बात क्या हो गई कि भाई SLOPE को यहां पर हम किससे डिनोट करते हैं, थीटा से डिनोट करते हैं, y को हम डेल से भी डिनोट करते हैं, ठीक है। तो ये तीन हमको जानना था, तो ये हमको पता चल गया, ठीक है। इसको मैं चाहूं तो कैसे लिख सकता हूं, dy by D x, ये क्या आएगा आपका, इज इक्वल्स टू इंटीग्रेशन, एक बार कर रहे हैं, अपॉन ई आई, इस इक्वेशन को निकाल के कहिए। वहीं y को क्या करना है, दो बार इंटीग्रेट करना है m अपॉन ई आई, जहां पर ये जो m है ये क्या है, m है x पोजीशन पे, जहां पर हम लोग को इक्वेशन को सॉल्व करना होता है, ठीक है। तो ध्यान देने वाली बात क्या है, ये दोनों जो डिराइव हुआ ये कहां से आया है, इंटीग्रेशन से आया है, ठीक है। मगर हमको ध्यान क्या रखना है, ये तीन वैल्यू। तो रिलेशनशिप क्या हुआ, क्वेश्चन हेडिंग क्या था, रिलेशनशिप बताना है SLOPE, DEFLECTION और CURVATURE का। मतलब CURVATURE को अगर हम लोग एक बार इंटीग्रेट करेंगे तो SLOPE निकलेगा, एक और बार इंटीग्रेट करेंगे तो DEFLECTION निकलेगा। और यहाँ पर ये क्या है, इसको हम क्या लिख रहे थे, अल्फा लिख रहे थे, ठीक है। तो ये कंप्लीट डेरिवेशन आपका ये कंप्लीट हो गया है, ठीक है। इसमें ध्यान रखने वाली बात क्या है, आर्च का फॉर्मूला से ये डिराइव हुआ। इससे हमको क्या पता चला कि भाई ये तो ऑलरेडी छोटा वैल्यू है, तो जिसके कारण हम लोग डी एस को क्या कर दिए, डी एक्स के बराबर कर दिए। और जब इसको हम लोग बेंडिंग इक्वेशन से इक्वेट किए तो बेंडिंग इक्वेशन से इक्वेट करने के बाद क्या मिल रहा हमको, यहाँ पर ये वैल्यू आया है one upon R is equal to M upon I, जहां आर को मैं क्या बोल रहा हूँ, रेडियस ऑफ CURVATURE, ठीक है। रेडियस ऑफ CURVATURE के बाद हम लोग क्या किए, ये दोनों इक्वेशन को इक्वेट किए। यहाँ पर क्या देखते हैं कि भाई डी एक्स लिखा हुआ है, इसको फर्दर मैं चाहूँ तो क्या लिख सकता हूँ, डी अल्फा डी एक्स लिख सकता हूँ, ठीक है। इससे पता चला क्यों, क्योंकि जब अल्फा ही छोटा है तो डी अल्फा तो और छोटा वैल्यू होगा, तो इसको अपन सॉल्व करने से ये इक्वेशन आया। ये इक्वेशन ही सबसे इंपॉर्टेंट इक्वेशन है, ठीक है। इस इक्वेशन को हम यूज करेंगे डबल इंटीग्रेशन मेथड पे और मैकॉलेस मेथड पे, ठीक है। तो इसका डेरिवेशन यहाँ पर कंप्लीट होता है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। Thank you.